थेकर स्टुडेंट अपने टॉपिक डिसक्स कर रहे हैं डिप्रेशन इन फ्रिजिंग पॉइंट इससे पहले अपने कॉलिगेटिव प्रपेटिस के बारें डिसक्स कर लिया जो ऐसे सॉलीशन की वह प्रपेटी जो अमांट ऑफ सॉल्यूट पर डिपेंड करती है नंबर ऑ अपने पास है वह है डिप्रेशन फ्रिजिंग पॉइंट के बारें डिसक्स कर रहे हैं कि फ्रिजिंग पॉइंट इस टेम्परेचर एडविज दा सॉलीड एंड तर लिक्विड इस्टेट अफ दा सबसेंस है दा सेम वेपर प्रेशर इसका मलब क्या हुआ कि वेपर अपने डिसक्स किया था कि एक प्योर सॉल्वेंट लिया मैंने और उस प्योर सॉल्वेंट में क्या कर दिया मैंने एक नोन वोलेट टाइल सॉल्वेंट एड किया ठीक है जैसे मैंने नोन वोलेटर सॉल्वेंट एड किया सॉल्वेंट बना अब इस सॉल्वेंट का जो फ्रिजिंग पॉइंट है वो क्या हो गया डिक्रीज हो गया ठीक है तो इसको मैं डिनोट कर रहा हूं टी एफ ऐस से और प्योर सॉल्वेंट क जो तर फिजिंग वईंटे उसको डीडर कर रहा हूं टीयाफ एफ से ठीक तो एक पूर वेंड का फिरिजिंग टेम्परेचर ज्यादा होता है इसके सॉलिशन के फिरिजिंग टेमपरेचर के ठीक और इन दोनों का जी डिफरेंस होता है उसको पन कहा जाएगा डेल्टी एफ डेट इस डिप्रेशन इन फ्रिजिंग पॉइंट जो किसके को लोगा टी एफ नोट माइनस टी एफ सॉलीशन के ओके चलिए अब आपन आगे डिसक्स करें तो इस समझ में आगया हो गया कि डिप्रेशन फिजिंग पॉइंट इस प्रपोर्शन तो दा मॉललल कंसंट्रिशन ओफस लिशन इसको अपन क्या कहेंगे डेल्टी एफ प्रपोर्शनल तू एम देखिए जो प्रपोर्शनल कंस्टेंट होता है कि ऐफ जिसको अपन नाम देंगे क्रास्कोपी कॉनस्टेंट या फिजिंग पॉइंट सब्सक्राइब कर सकते हैं कि अब आपन बात करते हैं यूनिट ऑफ क्राइस्कॉपिक कॉंस्टेंट या कि यहां से कि निकाल लिया टैंपरेचर अपन मॉलल कंसेंट्रेशन होगे टैंपरेचर की यूनिट क्या हो जाएक केल्विन और जो मॉलल कंसेंट्रेशन होती हो क्या होता है मॉल पर कैजी सॉल्वेंट होता है ठीक है तो इसको मैं इसे लिख सकता हूं कैल्विन किलोग्राम यह उपर चला गया और मॉल इन्वर्स ठीक अब आगे देखिए वेल्यू क्या हो जाएगा आच इंतुन टू टी एटibt इसकारका अपने यहां क्म मतले हो जाएगा और क्टेशकर की भॉलिंग टैम्परजर हो जाएगा एंटल फीट्र यह वाई-अक्षिस हो गई अब यह कह रहा है कि यहां देखी यह लिक्विड्स वेंट याँ प्योर शॉल्वेंट है इसका फ्रिजिंग प्वेपर प्रेशर यहां हो गया ठीक है और इसी प्योर सॉल्वेंट के लिए अ नाम दे दिया अभी तेमठिशींग तेमपरेशर या टीएफ नोट अब देखें जैसे मैंने इस प्योर सॉलिवेंट के इंदर एक स्वालिट एड़ गया इसका फ्रीजिंग वेपर पेशर क्या हो गया डिक्रीज हो गया ठीक है वेपर पेशर कम हो रहा है तो मैं क्या रहा ह का डिपेशन इन फ्रिजिंग पॉइल के लाएगा ओके